दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal. सारे बोलो Jai Mata Di. मैं नहीं सुनिया Jai Mata Di, जोर से बोलो Jai Mata Di, आवाज नहीं आई Jai Mata Di। मतलब अपने बचपन से लेकर अब तक जब भी मैंने माता के जयकारे सुने, ऐसे ही सुने। ऐसे कोई माता की जयकारे लगाए ना तो अलग ही आस्था से मन एकदम आत्म विभोर हो जाता है और मन करता है माता की आस्था में एकदम घंटों आप डूब जाएं। हमारे आसपास जब कभी कोई जागरण होता है या भजन होता है या कीर्तन होता है तो हम अपने घरों में भी ऐसे ही माता के जयकारे लगाते हैं ना, है ना? आप लोगों ने भी यही देखा होगा। लेकिन अब मामला बदल गया है। Akshay Kumar एक ऐसे खिलाड़ी जो पिछले कई सालों से, खास तौर पर बड़े करीने से पिछले आठ सालों से, सात आठ सालों से देशभक्ति की घुट्टी पिला पिलाकर तमाम तरह की फिल्मों में हीरो बनके बॉलीवुड के सबसे कमाऊ एक्टर हैं इस वक्त। बॉलीवुड में सबसे ज्यादा इनकम टैक्स भरने वालों में से एक्टर हैं। उन्होंने अपनी नई फिल्म में जो गाना गाया है, मतलब उन्होंने नहीं गाया है, उनकी फिल्म में जो गाना है जिसमें वो खुद हीरो हैं, उस फिल्म का नाम है bachchan pandey। उस bachchan pandey film में गाने के बोल जानते हैं क्या है? जोर से बोलो बेवफा, सारे बोलो बेवफा, मैं नहीं सुनिया बेवफा, आवाज नहीं आई बेवफा। अब मुझे ये बताइए कि एक ऐसा जयकारा जो माँ की आराधना के लिए आपने और मैंने बचपन से सुना है, उसका ये अपमान नहीं है? क्या इसमें किसी की धार्मिक भावनाएं आहत नहीं होती हैं? आप एक बार सोच कर देखिए, इमेजिन करिए, अगर ये काम किसी और एक्टर ने किया होता तो उसका क्या हश्र हुआ होता। फिल्म तो रिलीज होनी नहीं थी, लेकिन उस गाने को अगर पिक्चर से ना हटाना पड़ता तो आप सोच लीजिए, और वो डायरेक्टर और वो एक्टर भी दोबारा कभी शायद क-, अपने भविष्य में काम नहीं कर पाते। लेकिन क्योंकि फिल्म Akshay Kumar की है तो ट्विटर पर कोई हैशटैग नहीं चलेगा, कोई बातचीत नहीं होगी, इस पर कोई चर्चा नहीं होगी। अरे मजेदार रील्स बनाए जा रहे हैं इस गाने में जिसमें खुद Akshay Kumar और इस फिल्म के तमाम उनके सह को एक्टर्स और एक्ट्रेसेस हैं। Jai Mata Di को रिप्लेस कर दिया गया बेवफा शब्द से। दोनों के मायने अलग हैं, दोनों, अ, के मतलब अलग हैं, दोनों की भावना अलग है। क्या ये सही है? दोस्तों, Akshay Kumar का इससे पहले भी उनकी फिल्म बेल बॉटम के दौरान बहुत विरोध हुआ था। जब किसान आंदोलन चल रहा था, उन्होंने किसानों के हित में या किसानों के पक्ष में कुछ नहीं कहा था, जबकि पंजाब के तमाम बड़े स्टार्स न केवल किसान आंदोलन में शामिल हुए थे बल्कि उन्होंने मंच भी साझा किया था किसानों के साथ। Akshay Kumar की फिल्म बेल बॉटम का खासतौर पर पंजाब में काफी विरोध हुआ था। Akshay Kumar का ये गाना रील्स पे लोगों को पसंद आ सकता है, लेकिन व्यक्तिगत तौर पर मुझे ये गाना बहुत ही वाहियात और बकवास लगा और इस तरह के गानों को किसी भी हाल में प्रमोट नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि मेरी धार्मिक भावनाएं इससे आहत होती हैं, बिल्कुल होती है। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? comment बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें और दोस्तों हमारे चैनल को ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे ही हमारी आज़ाद पत्रकारिता को बल मिलता है। शुक्रिया।